आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ। जब कड़ाके की ठंड पड़ती है तब यह रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये सब्ज़ी मैं बनाऊंगी पत्ता गोभी, गाजर और मटर के साथ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। खासकर सर्दी में तो इसका मज़ा ही दुगना हो जाता है। तो आइए बिना देर के हुए शुरू कर लेते हैं अपनी रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो पत्ता गोभी ली थी। इसका ऊपर का छिलका हटा के मैंने इसे एकदम पतला पतला काटा है। उसके बाद साफ़ पानी से धुल के ये देखिए इसे मैंने रख लिया है। एक छोटी कटोरी ताज़ा मटर है, एक गाजर है देखिए जिसे मैंने लंबाई में काट के रख लिया है। तो अब गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें मैंने दो टेबलस्पून सरसों का तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और आधा छोटा चम्मच राई और दो चुटकी हींग हम ऐड करेंगे। क्योंकि ये पत्ता गोभी मटर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तो आप हींग ज़रूर ऐड करें। अब इसको अच्छे से हम तड़कने देंगे। ये देखिए जब ये अच्छे से स्प्लटर हो जाए फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो प्याज लंबाई में कटे हुए। इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हम पका लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन क्रश किया हुआ, इसे मैंने क्रश कर लिया है। वो इसको भी एक से दो मिनट के लिए हम पका लेंगे कि इसका भी कच्चापन निकल जाए। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। और ये तेल में तुरंत ही भुन जाते हैं। ये देखिए तुरंत ही ये भुन जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसे भुनने में अगर आप इस स्टेज पे मसाले ऐड करेंगे तो। फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो हरी मिर्च जिसे मैंने लंबाई में काट के ऐड किया है। और इसके बाद हम इसमें मटर ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने फ्रेश मटर का यूज़ किया है और ये गाजर भी ऐड कर देंगे और पत्ता गोभी भी इसी स्टेज पे हम ऐड कर देंगे। और इसे पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चला लें इसे अच्छे से। सर्दी के मौसम में ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। जब कड़ाके की ठंड पड़ती है ना तो आप ये सब्ज़ी बना के ट्राई करिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए मिक्स हो गया है मसाले इसमें। फिर हम नमक ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। तो अब यहाँ पे देखिए अच्छे से मैं इसे मिक्स कर लूँगी और फिर इसके बाद हम इसे ढक देंगे और फ्लेम लो कर देंगे और पाँच से छः मिनट के लिए ढक्कन लगा के इसे पकने देंगे लो फ्लेम पे। बीच में अगर ज़रूरत लगे तो एक बार आप चला भी लें। तो ये देखिए अब पत्ता गोभी कैसे सॉफ्ट होने लगी है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो टमाटर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक देंगे। टमाटर गलने तक इसे भी अच्छे से पका लेंगे।
तो देखिए, इसे मिक्स करने के बाद मैंने ढक दिया है और टमाटर गलने तक पका लिया है। टमाटर अब इसमें अच्छे से गल चुके हैं तो हम इसमें ऐड करेंगे एक तिहाई चम्मच Pav Bhaji Masala. जी हाँ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और एक तिहाई छोटा चम्मच Garam Masala ऐड किया है, इसे भी मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास Pav Bhaji Masala हो तो ज़रूर ऐड करें। मिक्स करने के बाद मसाले को फिर हम ढक देंगे इसे और लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। फिर मैंने इसका ढक्कन हटाया है और लास्ट में इसे धनिया की पत्ती के साथ हम गार्निश करेंगे। तो हमारी ये देखिए सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने पराठे बनाए हैं और पराठे के साथ ये सब्ज़ी सर्व की है, patta gobhi, गाजर और मटर की, जो कि कड़ाके की ठंड में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपको भी ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। ये देखिए कितनी सुंदर दिख रही है ना ये। पराठे के साथ तो इसका मज़ा ही दुगना हो जाता है, इसीलिए मैंने गर्मा-गर्म पराठे बनाए हैं इस सब्ज़ी के साथ। तो आप भी ये सब्ज़ी इस तरह से ज़रूर बना के ट्राई करिए इस सर्दियों में।